नमस्कार साथियों, आप लोग अपनी स्क्रीन के सामने एक पिक्चर देख रहे होंगे और आप लोगों को मालूम भी चल गया होगा कि ये हमारे देश की नई राष्ट्रपति हैं। और आप लोगों को एक और बात बता देता हूँ, अगर आप लोग किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो मुझे लगता है कि इस तरह के क्वेश्चंस आपकी परीक्षाओं में भी पूछे जा सकते हैं कि देश की पहली आदिवासी है द्रौपदी मुर्मू राष्ट्रपति, और याद रखिए देश की दूसरी महिला राष्ट्रपति भी है। पहली महिला राष्ट्रपति कौन थी ये आप लोगों को नीचे लिखना है। और उड़ीसा राज्य, जो आप लोग उड़ीसा राज्य देखते हैं ना, जिसकी राजधानी भुवनेश्वर है, और आप देखेंगे कि यहाँ विधानसभा में आप देखें तो एक सौ सैंतालीस सीटें हैं, लोकसभा में इक्कीस सीटें हैं और राज्यसभा में दस सीटें हैं। तो उड़ीसा से संबंध रखने वाली पहली राष्ट्रपति होंगी ये, ठीक है। और आप देखेंगे इनकी ज़िंदगी काफ़ी संघर्ष से भरी हुई है, तो उस संघर्ष के बारे में भी हम लोग बात करेंगे, ठीक है। और राष्ट्रपति पद के बारे में भी कुछ बात कर लेंगे हम लोग। कुछ पिक्चर्स देख लीजिए आप लोग मुर-, मुर्मू साहब की, और आप देखेंगे कि इनका जीतना लगभग तय था, क्योंकि आप सभी को मालूम है कि एनडीए की तरफ से, बीजेपी की तरफ से इन्हें खड़ा किया गया था। और आप सभी जानते हैं कि केंद्र में सत्ता भी है बीजेपी की और उसके पास काफ़ी बहुमत था। एक औपचारिक ऐलान होना बाकी था, वो भी हो चुका है, ठीक है, और राष्ट्रपति बन चुकी हैं। तो इनके अगर हम लोग जन्म की बात करें तो आप देखेंगे द्रौपदी मुर्मू का जन्म कब होता है। इनका जन्म उन्नीस सौ अंठावन में एक आदिवासी परिवार में बीस जून को हुआ था। कहाँ? उड़ीसा राज्य के मयूरभंज इलाके में। उड़ीसा राज्य आपको दिखा चुका हूं, देखिए उड़ीसा इस राज्य की बात हो रही है, यहाँ इनका जन्म हुआ था। और आप देखेंगे इनके पिता का नाम बिरांची नारायण टुडू और द्रौपदी मुर्मू संताल आदिवासी फैमिली से संबंध रखती हैं, संताल या संथाल भी कहते हैं। और झारखंड राज्य के बनने के पश्चात पाँच साल का कार्यकाल पूरा करने वाली द्रौपदी मुर्मू पहली महिला राज्यपाल भी हैं। झारखंड को भी आप लोग देख सकते हैं, देखिए झारखंड है, आपको मालूम होगा कि रांची से अलग, किससे इसकी रांची राजधानी है और बिहार से अलग करके बनाया गया था झारखंड आपका। ये कब की बात है? ये बात है पंद्रह नवंबर सन दो हज़ार की। और झारखंड में इक्यासी सीटें आपको विधानसभा में देखने को मिलेगी, राज्यसभा में आपकी छह सीटें हैं, लोकसभा में चौदह सीटें हैं आपकी, ठीक है। और फिर आप देखेंगे कि इनके पति का नाम श्यामचरण मुर्मू था और जब इन्हें थोड़ी समझ प्राप्त हुई तभी इनके माता-पिता के द्वारा इनका एडमिशन इनके इलाके के ही एक विश्वविद्यालय, एक विद्यालय में करवा दिया गया था और इन्होंने अपनी प्रारंभिक पढ़ाई को यहाँ पूरा किया। इसके बाद इन्होंने ग्रेजुएशन की पढ़ाई करने के लिए भुवनेश्वर शहर चली गई। यानी कि आप समझ सकते हैं कि दसवीं, बारहवीं, बारहवीं आप लोग कर लेते हैं तो डिग्री भी तो करते हैं, तो उसी की बात हो रही। और भुवनेश्वर शहर में जाने के पश्चात इन्होंने रामा देवी महिला कॉलेज में एडमिशन प्राप्त किया और रामा देवी महिला कॉलेज से ही इन्होंने ग्रेजुएशन की पढ़ाई कंप्लीट की, पूरी की। और ग्रेजुएशन की एजुकेशन पूरी करने के पश्चात उड़ीसा गवर्नमेंट में बिजली डिपार्टमेंट में जूनियर असिस्टेंट के तौर पर इन्होंने नौकरी प्राप्त की और इन्होंने यह नौकरी साल उन्नीस सौ उन्यासी से लेकर साल उन्नीस सौ तिरासी तक पूरी की। इसके बाद इन्होंने साल उन्नीस सौ चौरानवे में रायरंग में पुर में मौजूद अरबिंदो इंटीग्रल एजुकेशन सेंटर में टीचर के तौर, तौर पर भी काम किया और यह काम इन्होंने उन्नीस सौ संतानवे तक किया। और उस समय आप देखिए कि पढ़ना और आदिवासी फैमिली में रहकर पढ़ना बहुत बड़ी बात होती थी। कितना आप देखिए कि हमारे यहाँ साक्षरता की कमी थी, तो उस समय आप देखिए अगर इन्होंने संघर्ष किया, पढ़ा, तो बहुत बड़ी बात होती है। और एक निचले तबके से उठकर आप देखिए, अगर हम लोग इनके राजनीतिक जीवन की बात करें तो उड़ीसा गवर्नमेंट में राज्य मंत्री स्वतंत्र प्रभार के तौर पर द्रौपदी मुर्मू को साल 2000 से लेकर 2004 तक ट्रांसपोर्ट और वाणिज्यिक डिपार्टमेंट संभालने का मौका मिला और इन्होंने साल 2002 से लेकर साल 2014, 2004 तक उड़ीसा गवर्नमेंट के राज्य मंत्री के तौर पर पशुपालन और मत्स्य पालन डिपार्टमेंट को भी संभाला। साल 2000 से लेकर साल 2009 तक वह भारतीय जनता पार्टी के अनुसूचित जाति मोर्चा की राष्ट्रीय कार्यकारिणी की मेंबर भी रहे हैं। जो भारतीय जनता पार्टी आप लोग देखते हैं ना, इसकी स्थापना 1980 में हुई थी। और आप देखेंगे भारतीय जनता पार्टी के एसटी मोर्चा के प्रदेश अध्यक्ष के पद को भी इन्होंने साल 2006 से लेकर 2009 तक संभाला। और एसटी मोर्चा के साथ ही साथ भारतीय जनता पार्टी की राष्ट्रीय कार्यकारिणी के मेंबर, मेंबर पद पर साल 2013 से लेकर साल 2015 तक रही। और आप देखेंगे झारखंड के राज्यपाल पद को उन्होंने 2015 को में प्राप्त किया था और इस पद पर वो दो हज़ार उन्नीस, दो हज़ार इक्कीस तक विराजमान रही, 2021 तक राज्यपाल रही। और दो उन्नीस सौ संतानवे में ये जिला पार्षद चुनी गई थी। साल उन्नीस सौ संतानवे वह समय था जब उड़ीसा के रायरंगपुर जिले से पहली बार इन्हें जिला पार्षद चुना गया था और साथ ही यह रा-, रायरंगपुर की उपाध्यक्ष भी बनी। इसके अलावा इन्होंने 2002 से लेकर साल 2009 तक मयूरभंज जिला भाजपा का अध्यक्ष बनने का भी मौका मिला।
और साल 2004 में यह रायरंगपुर विधानसभा से विधायक बनने में भी कामयाब हुई। और आपको मालूम होगा कि जो आपका विधायक होता है ना, इसका चुनाव डायरेक्ट जनता के द्वारा होता है। अगर आपको भी विधायकी का चुनाव लड़ना है तो आपकी उम्र कम से कम 25 साल होनी चाहिए। अधिकतम कोई उम्र की सीमा नहीं रखी गई है। और आप देखें कि अगर आपकी उम्र 18 साल हो चुकी है तो वोटर सूची में आपका नाम भी जुड़ चुका होगा, आप भी वोट डालने जाते होंगे। आगे बढ़ते हुए साल 2015 में इन्हें झारखंड जैसे आदिवासी बहुल राज्य के राज्यपाल के पद को भी संभालने का मौका मिला। ठीक है, तो ये भी याद रखिएगा। इनके देखिए जीवन बड़ा संघर्ष भरा रहा है और इनसे बहुत कुछ सीखा जा सकता है। द्रौपदी मुर्मू का विवाह श्यामचरण मुर्मू से हुआ। इनके दो बेटे और एक बेटी हुई। बाद में उनके दोनों बेटों की डेथ हो गई और पति भी छोड़कर इन्हें पंचतत्व में विलीन हो गए। और बच्चों पति का साथ छोड़ना द्रौपदी मुर्मू के लिए कठिन दौर था, लेकिन उन्होंने हार नहीं मानी और समाज के लिए कुछ करने के लिए राजनीति में कदम रखा। और आप कहते हैं कि ये शिक्षिका बनी तो इन्होंने कभी उसमें सैलरी नहीं ली, तो ऐसा राष्ट्रपति हम लोग देख रहे हैं। 2022 में आप देखेंगे द्रौपदी मुर्मू देश की पंद्रहवीं राष्ट्रपति भी बन गई हैं। और राष्ट्रपति बनने के लिए आपको आपकी उम्र कम से कम कितनी 35 साल पूरी हो जानी चाहिए, भारत का नागरिक होना चाहिए, लोकसभा का सदस्य चुनने की योग्यता रखनी होनी चाहिए आपको। ये लोकसभा सदस्य होना जरूरी नहीं है, योग्यता होनी चाहिए आपके पास, और किसी सरकारी पद लाभ के पद पर ना हो। और राष्ट्रपति की पदावधि आप देखते हैं कि सामान्यतः पाँच साल होती है। क्या होती है? पाँच साल की होती है। हर पाँच साल में आप देखते होंगे कि चुनाव होता है हमारे यहाँ। और संविधान का अगर आप लोगों ने भाग पाँच पढ़ा होगा तो इसमें राष्ट्रपति अनुच्छेद बावन, इसमें भारत के राष्ट्रपति की बात की गई है। अनुच्छेद तिरपन, इसमें संघ की कार्यपालिका शक्ति की बात की गई है। अनुच्छेद चौवन, राष्ट्रपति के निर्वाचन की बात की गई है, चुनाव की बात की गई है। अनुच्छेद पचपन, राष्ट्रपति के निर्वाचन की रीति, किस रीति से चुनाव होगा उसकी बात की गई है। अनुच्छेद छप्पन, राष्ट्रपति की पदावधि की बात की गई है। और अनुच्छेद संतावन, इसमें पुनर्निर्वाचन के लिए पात्रता की बात की गई है। अनुच्छेद अंठावन, राष्ट्रपति निर्वाचन होने के लिए क्या अर्हताएं होनी चाहिए उसकी बात की गई है। और अनुच्छेद उनसठ, राष्ट्रपति पद के लिए क्या शर्तें होनी चाहिए उनकी बात की गई है। और अनुच्छेद साठ, राष्ट्रपति द्वारा जो शपथ ली जाती है ना उसकी बात की गई है। और अनुच्छेद इकसठ में राष्ट्रपति पद पर राष्ट्रपति पर महाभियोग चलाने की प्रक्रिया यानी कि इन्हें पद से हटाने की प्रक्रिया क्या है उसकी बात की गई है। तो ये कहानी है हमारे देश की नई राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू की। और भी किसी के बारे में बात करनी हो तो उसका नाम बताइएगा, उस पर भी हम लोग बात कर लेंगे। और हमारे देश के अगर नेता है कोई चर्चित है तो उसके बारे में आपको मालूम जरूर होना चाहिए मुझे लगता है, ठीक है।